हलो दोस्तों मेरा नाम है रभी और आप देखरें मेरा चैनल फिल्मी फंडे आज अब जिस फिल्म के बारे में चर्चा करेंगे उस फिल्म का नाम है कर्णन इस फिल्म को देखने में थोड़ा सा लेट जरूर हो गया बट लेट होनी की वज़ा ये थी कि मुझे बीच में देखी है अब इस फिल्म की जब मेरे ट्रेलर देखी तो मेरे एक्स्पेक्टेशन बहुत जादा हाई होगे थी द्यू टू रीजन्स पहले मारी सिल्वराज जिनों ने हमें 2018 में पेरियरों पेरुंगल करके बहुत ही बेतरीन फिल्म दी थी और उसी तरफ धानुस जो करती है तरफ द्यू जब आप करने के लिए बैठें तो मन में आप धानुस की सारी पुरानी फिल्मों को एक साइड रखनें और कंटन को फिर देखने के लिए बैठें इस पेसली अगर आप असुरन देखके आए हैं और फिर आप कंटन देखेंगे तो शायद आप कही ने कहीं के मन में ले के चलेंगे बडडर अगर आप ऐसा करेंगे तो आप इसी दो पूसायद डिस्रपॉंट्मेंट मिल सकती है कि एक छोटी सी बच्ची रोड की उपर लेटी हुई है बट उसको होस्पिटल पहुचाने के लिए कोई भी बस या कोई भी गारी वहां पर नहीं रुखती है अब इसकी वज़य क्या है यह तो फिल्में में आगे पता चलता है अब बात करेंगर फिल्म की कहानी की तो फिल्म की कहानी सुरू होती है तमिलाडो के एक छोटे से गाउं से जो की एक तरीके से बहुत ही पिछरा हुआ है पिछरा इस वज़े से क्योंकि वहाँ की गौर्मेंट, वहाँ की पुलिस डिपार्टमेंट, वहाँ के लोकल्स हर को इस गाउं को इनूर कर रहा है एक तरीके सुनको वो वेस्ट लैंड समझते हैं इस गाउं के तरफ इग्नोरेंस इतनी ज्यादा होती है कि एवन एक बस्टॉप भी इस गाउं के अंदर नहीं बनाया जाता है जिस वज़े से गाउंवालों को पास के गाउं में जाना पड़ता है और उन्हें बहुत सारी बेज़ती का भी सामना करना पड़ता है अब गाउंवाले और करनन इस पास से बहुत परेशान होते हैं कि उनके गाउंवाले करनन के साथ में बहुत कुछ ऐसे स्टेफ भी लेते हैं जिससे कि शायत उनको उमीद होती है कि बस आगे गाउंवे रुख जाएगी बड़ ऐसा होता नहीं है इनके जदो जढ़ चलते रहती है और इसी के उपर में कहीने कहानी लिखे गई है अब कहानी शायत आपको सुनने में थोड़ी सिंपल लग रही होगी बद बिलीब में जिस तरीके कि ये कहानी है और जिस तरीके से एक एक किरदार को परदे पे पोड़र किया गया है फिल्म दो चीजों पर बिल्कुल फोकस करती है, एक तो अभी भी समाज में इस तरीके से प्रिवलेज्ज और ऑपरिस्ट वसाइटी की बीच में लड़ा ही है वो, इस तरीके से गरीवी और अमीरी वाज लोग बिचला रहा है वो, अब इस फिल्म का ओवर ओल थीम कहीं न कह महाभारत से inspired लगा, कहीं कहीं छोटे parts में लगेंगे आपको, और कहीं जो एक main hero है, उनका character भी कहीं न कहीं कहीं करण के साथ में यहाँ पे मिलता जूलता सा है, हमें यह दिखानी ही पोशिश की गई है, कि यह दुनिया में अभी भी महाभारत चल रहा है, और उच नीच ज अपने गाउं के लिए, अपने लोगों के लिए, अपने डिगनिटी के लिए और अपने हक के लिए अपने गाउंवालों के साथ मिलके लडाई करते हैं, अब बात कर लेते हैं, क्या अच्छा है और क्या बुरा है, सबसे पहले इस फिल्म की अगर अच्छाईयों की बात क हम भी इन्हें के साथ मिलके अपनी समस्याओं खतम करना चाहते हैं साथी साथ जिस तरीके का कैमरा एंगल और जिस तरीके की सिनेमेटोग्राफी इस फिल्म के अंदर है वो बहुत ही जादा बहतरीन है जिस तरीके से एक फ्रेम कैप्चर किया गया है आपकी नजरे नहीं हटती है स्क्रीन से साथी साथ जो संतोस नायाइन जी का म्यूजिक है इस फिल्म के अंदर में वो काबिल ये तारीफ है एक एक जगह पर जिस तरीके की मेजिक होनी चाहिए उन्होंने बिल्कुल उसी तरीके का मेजिक इस फिल्म में डाला है वो कहीं न कहीं इस फिल्म को बहुत अच्छे तरीके से कॉंप्लिमेंट भी करती है अब बात करें परफॉर्फॉर्मेंसेज की तो इस फिल्म में हर कलाकार ने अपनी अपनी किरदार को बहुत अच्छे तरीके से निभाया है पर जो फिर से एक बार सुपरस्टार बनके इस फिल्म में निखरे हैं वो है धानुस सर मुझे बिलीब नहीं होता कि कोई अक्टर इतना ज़्यदा वर्सेटाइल हो सकता है अभी उनको हमने अस्वर्ण में देखा था एक बाप की भूम्द का निभाते हुए और यहां पर वो एक ऐसे नौजवान है जिनके शादी भी नहीं होई यह अपने गाउं के लड़ते हुए दिखते हैं इतनी ज़्यदा वर्सेटिलिटी एक अक्टर की अंदर देखके हमें बहुत जादा खुशी होती है और हम इस बात का प्रावड भी होता है कि आने वागे टाइम पे इन एक्टर के हाथ में हमारी फिल्मे होंगी जिस तरीके से धानु सर ने एक अग्रेसिव युवक की किरदार को निभाया है जिस तरीके से एक्ष्प्रेशन्स दिये हैं, डायलों दिलिवरी उनकी है और जो उनका एक्षिन सीन्स है सब कुछ माइंड डूइंग है हैटस ओफ तो उसर जो आप इतने इच्छ तरीके से अपने क्रेक्टर को पोट्रे करते हो अब मेरे हिसाब से इस फिल्म के अदर में कुछ निगेटिव एसस तो है नहीं बढ़ हाँ एक तरीके की बहस चल रही है कि फिल्म का जो रन टाइम है वो बहुत लंबा है और वो से थोड़ा छोटा होना चाहिए था आपको भी यह कहीं कहीं ड्रैट लग सकता है थोड़ा सा बड बिलीव में जिस तरीके से डिरेक्टर ने दर्सकों को फिल्म के साथ जोड़ने ही कोशिश की है उस गाउं के साथ जोड़ने ही कोशिश की है उन गाउं वालों का पेन समझाने ही कोशिश की है टाइम तो लगता ही है और साथ ही साथ तरिकी का इस फिल्म का क्लामेक्स है उस क्लामेक्स तक पहुचने के लिए एक अच्छी कहानी का बनना बहुत ज़रूरी होता है तो मेरे हिसाब से इस फिल्म में मुझे कोई रन टाइम की प्राबलम नहीं लगी जो दूसरी निगेटिव पॉइंट लोगों को लग सकती है वो यह लग सकती है कि फिल्म बहुत ज़रा कमर्सियल नहीं है इसमें आपको वो नाच गाना मार घार उस लेवल का नहीं मिलेगा हाँ यहाँ पे आपको बहुत चीक कहानी मिलेगी बहुत अच्छे आपको परफॉर्मेंसेज मिलेंगे बहतरीन म्यूजिक मिलेगा और आपको सबसे बहतरीन आइटिक दिखने के लिए मिलेगा जो सिनिमेटिक एक्स्पिरियंस है वो बहुत बहतरीन मिलेगा बढ़ हाँ आपको सल्मान खान जैसा कमर्सिल फिल्म अगर आप धूंड रहेगी तो यहाँ पे नहीं मिलेगा मेरे हिसाब से अगर एक बाड़ में बताओ तो इस फिल्म इस फॉर क्लासेज और नोट फॉर मासेज तो यह था मेरा रिव्यू कर्णन के लिए अगर बात करें रिटिंग की तो मेरी तरफ से फिल्म की रिटिंग रहेगी फॉर स्टार आट ओफ फाइव और अगर डिफिनिटी रिकमेंट के अगर आप मुवी लवर हो तो एक बार इस फिल्म को जरूर ट्राए करें आपको यह फिल्म कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताए और अगर आप किसी और फिल्म या किसी और को स्रीज के रिव्यू चाहते हैं तो वह मुझे कमेंट करके बताए मिलेंगे जल्दी एक नए वीडियो के साथ तक तक के लिए पना ध्यान रखें खुज रहें ज